भैया, नामांकन दो सेट में किया था और इंतज़ार था कुछ चीज़ों का, वो चीज़ें जिस तरह से सोचा गया था नहीं हो पाई। तो आज फिर जो बचा हुआ दो सेट था उसका भी नामांकन कर दिया है। सत्ता और सरकार जान रही है कि मऊ सदर सीट उनके हाथ से निकल चुकी है और हमेशा की तरह छठवीं बार भी यहाँ पर भाजपा और अन्य दलों को शिकस्त मिलने वाली है। इसलिए साजिशों का दौर है, तरह तरह की साजिशें करके रोकने की कोशिश की जा रही है कि किसी तरह से नामांकन ही ना हो पाए। इन्हीं सब वजहों से एक एज अ प्रिकॉशनरी वो हम लोगों ने दो सेट में आज पर्चा दाखिला और भी कर दिया है। चार सेट में पर्चा दाखिला
क्या पहले दो सेट में कोई खामियाँ थी?
कुछ कमियाँ थी क्या?
थोड़ी बहुत जो नॉर्मली जो होती हैं वो थी और कुछ कुछ कमियां होती हैं, कुछ कमियां निकाली जाती हैं, कुछ कमियां पैदा कर दी जाती हैं और कुछ ऊपर के दबाव से हो जाती हैं। तो इन चारों तरह की कमियां से बचने के लिए हम लोगों ने और समझदार और समझ वाले लोगों के साथ जो नामांकन कर चुके हैं उनके हिसाब से, उस हिसाब से करके दो सेट में और पेपर को दाखिल किया है। अब ऊपर वाले से दुआ है, आप लोग का सबका आशीर्वाद रहेगा, बड़े बुज़ुर्गों का साथ रहेगा, नौजवानों का प्यार रहेगा, तो आने वाले समय में स्क्रूटनी के बाद हम लोगों का पास हो जाएगा जब पर्चा, उसके बाद आगे की राजनीति शुरू। अभी जैसे आप जानते हैं कि जब तक के 21 तारीख तक किसी भी गाड़ी की कोई परमिशन नहीं मिल रही है विधानसभा में चलने के लिए, क्योंकि जब तक कि स्क्रूटनी होके आपको सिंबल नहीं अलाट हो जाता है तब तक कि आपका हिसाब किताब बही खाता नहीं तैयार होता है। मगर उसके बावजूद भी अभी दो दिन तीन दिन पहले मेरे ऊपर एक मुकदमा दर्ज किया गया कि abbas ansari तीन गाड़ियों से घूम रहे थे और जब उनसे रोक के गाड़ी का पास मांगा गया तो उनके पास पास मौजूद नहीं था। तो आज मैंने आरओ साहब से भी पूछा कि क्या आपने एक भी पास इशू किया है, तो उन्होंने बताया कि नहीं, अभी कहाँ इशू होगा पास, जो कि कानून है। तो मैंने कहा कि देखिए सर, हमारे ऊपर तो मुकदमा दर्ज हुआ इसी बात का कि मैं बिना पास की गाड़ी से घूम रहा था। तो ना उनके पास कुछ कहने को कुछ था, ना मेरे पास कुछ आगे सुनने के लिए कुछ बचा रह गया था। ऐसे ही अभी दो दिन पहले हमारे छोटे भाई उमर मियाँ रतनपुरा से लौट रहे थे मऊ के लिए, तो रास्ते में उनकी गाड़ी रोक ली गई। दो गाड़ियों से वो थे, तो एक गाड़ी उनकी यूपी बत्तीस नंबर की थी और एक उनके दोस्त हैं बनारस के, कोई अपना भाई कोई भी घूमने फिरने चले आते हैं, तो वो लोग एक गाड़ी यूपी पैंसठ नंबर की एक गाड़ी थी, तो उनकी गाड़ी को रोक लिया, एक गाड़ी को सीज़ कर दिया। पूछा गया मकसद क्या है सीज़ करने का, तो जवाब ये आया कि बाहरी नंबर की गाड़ी है। तो अब ये देश में अगर नए नए कानून पैदा हो जाएंगे कि हिंदुस्तान की गाड़ी को, उत्तर प्रदेश की गाड़ी को, बगल के ज़िले बनारस की गाड़ी को भी अगर मऊ में बाहरी गाड़ी कर कर सीज़ किया जाएगा, तो आप समझ लीजिए किस तरीके का फेयर इलेक्शन चल रहा है। आगे आने वाले समय में सात तारीख को इसका सबका असर पड़ेगा। आज आप हमारी गाड़ियां सीज़ कर सकते हैं, आज हमको रोक सकते हैं, मगर जनता को बटन दबाने से, वोट देने से नहीं रोक सकते हैं।